हेलो स्टूडेंट्स, आप अगर स्टैंडर्ड ट्वेल्थ में हैं और मैथ लिया है तो ये वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। ये Insurance and Annuity हम इसमें ये वीडियो में आपको एक्सप्लेन करने वाले हैं। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। आपको सब्सक्राइब करने से क्या-क्या मिलेगा वो मैं पहले आपको बता दूं। तो ये फर्स्ट हमारा ऑफरिंग है वीडियो ऑन बेसिक कॉन्सेप्ट। जैसे कि ये वीडियो में हम Insurance के बेसिक कॉन्सेप्ट सिखाने वाले हैं, वैसे हर एक चैप्टर के, अकाउंट्स के और मैथ्स के बेसिक कॉन्सेप्ट्स के वीडियो और अकाउंट्स और मैथ्स के इलस्ट्रेशंस के वीडियो एब्सोल्युटली फ्री। जो महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड का जो हमारा सिलेबस है उसके हर एक क्वेश्चंस का वीडियो आपको एब्सोल्युटली फ्री मिलेगा हमारे यूट्यूब चैनल पे, तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। सेकंड हमारा ऑफरिंग है ऑब्जेक्टिव टेस्ट। एकदम आप एब्सोल्युटली फ्री मिलेगा आपको objective test on all chapters of accounts, maths, economics और ओसी, और उसमें पूरे डिटेल एनालिसिस के साथ आपको रिपोर्ट मिलेगा जो आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ फॉर्म में। उसमें आपको पता चलेगा आप कहाँ पे रॉन्ग जा रहे हैं, कौन से टॉपिक में आप रॉन्ग जा रहे हैं, कितना टाइम आपको लग रहा है as compare to other students जिन्होंने एग्जाम दिया है, आप कहाँ पे हैं, आपके रैंकिंग क्या है बाकी सब स्टूडेंट्स के कंपैरिजन में। तो ये एब्सोल्युटली फ्री मिलेगा। अगर आप चाहते हैं हमारे ऑब्जेक्टिव टेस्ट अपीयर करने के लिए तो प्ले स्टोर पे हमारा एप्लीकेशन है जिसका लिंक यहाँ पे दिया हुआ है, उस पर आप क्लिक कर सकते हो प्ले स्टोर पे जाके, या फिर आप हमारे ये नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो, हम आपको आगे की जानकारी दे देंगे। तो ये दोनों ऑफरिंग एब्सोल्युटली फ्री है। दूसरा हमारा एक और ऑफरिंग है, अगर आप चाहते हैं कि एक्सरसाइज के सारे वीडियोस भी आप देखना चाहें थ्रू आउट द ईयर, जब चाहें आपको वो वीडियो मिले, तो आपको सारे एक्सरसाइज के questions on maths as well as accounts आपको मिल सकते हैं। उसके लिए एक नॉमिनल चार्जेस होगा जो आपको पे करना पड़ेगा। उसकी डिटेल्स जानने के लिए उस नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो आइए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। Insurance दो टाइप के होते हैं, एक है लाइफ Insurance. लाइफ Insurance में किसी इंडिविजुअल के लाइफ का Insurance लिया जाता है। एक्चुअली वो इंडिविजुअल के डेथ का Insurance है कि अगर उसको कुछ हो गया तो उसकी फैमिली मेंबर्स को पैसे मिलेंगे। So that is life insurance. Second है जनरल Insurance. तो as the name suggest, life को छोड़ के बाकी किसी भी चीज का अगर Insurance लिया जाए तो उसको जनरल Insurance कहते हैं। तो जनरल Insurance किस किस चीज का हो सकता है? व्हीकल का हो सकता है, है ना, कार का, बाइक का, प्लांट एंड मशीनरी का हो सकता है, शिप का हो सकता है, टाइटैनिक आप जानते हैं, गुड्स अगेंस्ट थेफ्ट, तो मेरे गोडाउन में माल पड़ा हुआ है, चोरी हो गया तो नुकसान हो जाएगा, तो गुड्स अगेंस्ट थेफ्ट, या फिर loss by fire, loss against flood, आप जानते हैं फ्लड तो आजकल काफी आ रहा है, साइक्लोन भी आ रहा है, अर्थक्वेक भी हो रहा है, और हेल्थ Insurance भी लिया जा सकता है। ये सारे के सारे जनरल Insurance की कैटेगरी में आते हैं।
इंश्योरर, इंश्योरर मतलब वो Insurance कंपनी जो किसी का भी Insurance ले रही है, वो उसका रिस्क एक्सेप्ट कर रही है। अगर मैं बिजनेसमैन हूं और मेरे को डर लग रहा है कि मेरे फैक्ट्री में आग लग गई तो, तो मैं Insurance कंपनी के पास जा सकता हूं। Insurance कंपनी मुझे एक पॉलिसी दे सकती है, कुछ कंडीशंस उसमें लिखे होंगे और उस कंडीशंस, उस पॉलिसी के बदले मुझे Insurance कंपनी को क्या पे करना होगा, प्रीमियम पे करना होगा, है ना। तो वो प्रीमियम लेंगे, मुझसे लेंगे, वैसे ही सारे और बिजनेसमैन से भी लेंगे और हम सबको एक सिक्योरिटी देंगे, एक अश्योरेंस देंगे, अगर आपके फैक्ट्री में आग लग गई तो हम आपका जो नुकसान हुआ है वो रीपे कर देंगे। अगर मान लो पूरे साल में नुकसान नहीं हुआ तो हमने जो प्रीमियम पे कर दिया है वो हमारा नुकसान हो गया, है ना, उतना लॉस हो गया। अब जानबूझ के तो आग लगाएंगे नहीं अगर पूरे साल, आ, नुकसान नहीं हुआ तो, बट वो जो अश्योरेंस है जिससे मैं, मुझे पीसफुल रात को नींद आएगा, अगर आग लग गया तो, तो है ना Insurance कंपनी वो क्लेम हमारा पे कर देगी, ठीक है। तो insurer, it is the insurance company who accepts the risk of the insured. In the event of any loss to the insured, insurance company reimburses the loss, which is called claim. ठीक है, ये एक टेक्निकल डेफिनेशन हो गया। प्रॉपर्टी वैल्यू, अब अगर मैं किसी, अ, मैं अभी जनरल Insurance की बात कर रहा हूं, ठीक है, मैं जनरल Insurance में मान लीजिए मेरी कार का पॉलिसी लेने जा रहा हूं, तो वो जो कार का वैल्यू है उसको हम बोलेंगे प्रॉपर्टी वैल्यू। अगर मैं मेरी शॉप का Insurance लेने जा रहा हूं तो वो जो शॉप का वैल्यू है तो उसको, उस शॉप की वैल्यू को हम बोलेंगे प्रॉपर्टी वैल्यू, ठीक है। पॉलिसी वैल्यू, अब एग्जांपल लेके चलते हैं। हाँ, कार है मेरे पास, कार है 10 लाख का। अब मुझे ऐसा लग रहा है कि कार का अगर एक्सीडेंट हो गया तो मान लो ज्यादा से ज्यादा 4 लाख का खर्चा होगा एक्सीडेंट में रिपेयरिंग करने का, तो मैं नहीं चाहता हूं कि मैं पूरे 10 लाख का पॉलिसी लूं, तो मैं Insurance कंपनी को कह सकता हूं कि भाई मुझे 4 लाख का पॉलिसी चाहिए। ये 4 लाख की एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बता रहा हूं। तो पॉलिसी वैल्यू जो है वो नॉर्मली प्रॉपर्टी वैल्यू इक्वल होता है या प्रॉपर्टी वैल्यू से कम होता है। तो मैं चाहूं तो पूरे 10 लाख का पॉलिसी भी ले सकता हूं। मुझे डर लग रहा है कि कार चोरी हो गया तो, तो चोरी हो गया तो 4 लाख का क्या करेंगे, कार तो 10 लाख का है। तो मैं चाहता हूं कि मैं पूरे 10 लाख का Insurance लूं। Insurance कितना के लेना है वो एक बिजनेसमैन पे डिपेंड है, वो 10 लाख या उससे कम अमाउंट का Insurance ले सकता है। कुछ स्पेशल केस में जो ब्रैकेट में लिखा है, ऐसा हो सकता है कि पॉलिसी वैल्यू प्रॉपर्टी वैल्यू से ज्यादा है। वो कब होगा? जब उस टाइप का एक सम है एक्सरसाइज में और इलस्ट्रेशन में, तब बताऊंगा। अभी ये कॉन्सेप्ट क्वेश्चन में थोड़ा सा प्रीमेच्योर है, उतना सारा बता दूंगा समझ में नहीं आएगा अभी, है ना, तो ज्यादा बर्डन नहीं देंगे एक साथ। तो जनरली अभी क्या कंक्लूड करते हैं, पॉलिसी वैल्यू प्रॉपर्टी वैल्यू से इक्वल होता है या कम होता है।
ये कम होने का कारण ये होता है कि एज अ, अ, इंश्योर्ड मैं चाहता हूं कि प्रीमियम थोड़ा बचाऊं, मुझे नहीं लग रहा है पूरे 10 लाख का लॉस होने वाला है, तो मैं प्रीमियम कम भरने के लिए हो सकता है कि मैं पॉलिसी का वैल्यू कम लूं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Loss, it is the loss to the property suffered by the insured. तो जैसे मैं बता रहा था, मैंने कार का पॉलिसी लिया, 10 लाख का प्रॉपर्टी वैल्यू है, 4 लाख का मैंने पॉलिसी लिया है और मेरा एक एक्सीडेंट हो गया। एक्सीडेंट हो गया तो जो भी डैमेज हुआ था वो गैराज वाले ने बोला सर 2 लाख रुपए का आपका खर्चा आएगा। ठीक है, तो 2 लाख रुपया ये मेरा क्या है, लॉस है। Any salvage should be deducted to arrive at loss. तो सैल्वेज मतलब वो एक्सीडेंट होके जो कुछ भी खराब हुआ, कुछ पतरा वतरा खराब हुआ, उसको हमने स्क्रैप में बेच दिया, तो वो जो भी पैसा मिलेगा वो लॉस में से हम माइनस करेंगे, क्योंकि उतना पैसा तो रिकवर हो गया ना हमारा। आगे अंडर Insurance, तो जब जब पॉलिसी वैल्यू प्रॉपर्टी वैल्यू से कम होता है तो हम उसको अंडर Insurance बोलते हैं। एक और बार, जब जब पॉलिसी वैल्यू प्रॉपर्टी वैल्यू से कम होता है तो हम उसे अंडर Insurance कहते हैं। और जब जब अंडर Insurance हुआ तो एक स्पेशल क्लॉज होता है कॉल्ड एवरेज क्लॉज, वो एप्लीकेबल होता है। वो क्यों होगा और कैसे होगा आगे के स्लाइड्स में आपको समझाऊंगा। प्रीमियम, तो जैसे कि बताया Insurance कंपनी इंश्योर्ड से प्रीमियम लेती है टू गिव दैट गारंटी, और वो प्रीमियम पॉलिसी वैल्यू का कुछ परसेंटेज होता है। ठीक है, कमीशन, तो एक Insurance कंपनी और इंश्योर्ड उनके बीच में एक एजेंट होता है, वो एजेंट बिजनेस लाके लेके आता है Insurance कंपनी के लिए, और Insurance कंपनी जो प्रीमियम कलेक्ट हुआ है उसका कुछ परसेंटेज कमीशन देती है एजेंट को। ठीक है, वापस एक बार, Insurance कंपनी और इंश्योर्ड दोनों के बीच में एक इंटरमीडियरी होता है जिसको हम कहते हैं एजेंट। तो वो एजेंट इंश्योर्ड से कमीशन, अ, सॉरी प्रीमियम लेके Insurance कंपनी को पे करेगा। Insurance कंपनी उस प्रीमियम का कुछ परसेंटेज कमीशन के तौर पे एजेंट को पे करेगी। ठीक है, कुछ फॉर्मूलाज आपको, अ, लिखवा लेते हैं। तो policy value is equal to some percentage of property value. Premium is the rate of premium जो क्वेश्चन में दिया जाएगा into policy value. Commission, as I said, it is the rate of commission into premium. Loss, loss is equal to percentage of loss into property value.
माइनस सैल्वेज। <clears throat> तो एग्जाम्पल क्वेश्चन में दिया होगा कि कार का वैल्यू 10 लाख है और 40% डैमेज हो गया, तो 40% डैमेज हुआ अगर ऐसा बोला है तो नुकसान कितने का हुआ, 4 लाख रुपए का हमारा नुकसान हुआ। नॉर्मली सैल्वेज क्वेश्चन में देते नहीं है, पर हमने एज अ फॉर्मूला इधर दे के रखा है आपको। और लास्ट है क्लेम। क्लेम अगेन अभी आप सिर्फ फॉर्मूला लिख के रखिए, पर क्लेम अभी नहीं समझाऊंगा, नेक्स्ट स्लाइड में आपको समझाएंगे कि क्लेम कैसे कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, फॉर्मूला है loss into policy value upon property value, और इस फॉर्मूला को एवरेज क्लॉज के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, अभी एक स्लाइड के माध्यम से ये समझते हैं, जो हम एग्जाम्पल ले रहे थे कि कार है और कार का प्रॉपर्टी वैल्यू है मेरा 10 लाख रुपया। ठीक है, अब मैंने वो प्रॉपर्टी वैल्यू में से 40% का पॉलिसी लिया, मुझे नहीं चाहता है, मैं नहीं चाहता हूं कि पूरे 10 लाख का पॉलिसी लूं, तो कार का वैल्यू कितना है 10 लाख, पर मैंने 10 लाख का पॉलिसी नहीं लिया, मैंने पॉलिसी कितने का लिया, 4 लाख का। पॉलिसी वैल्यू पे क्या डिपेंड होगा, प्रीमियम डिपेंड होगा। तो 4 लाख का कुछ परसेंटेज जो Insurance कंपनी बताएगी उतना मुझे प्रीमियम पे करना पड़ेगा, और ये प्रीमियम का कुछ परसेंटेज एजेंट को कमीशन मिलेगा। तो ये एक स्लाइड है, पूरा लिंक है, प्रॉपर्टी वैल्यू से पॉलिसी वैल्यू मिलेगा, पॉलिसी वैल्यू से प्रीमियम मिलेगा और प्रीमियम से कमीशन मिलेगा। ठीक है, अब दूसरा जो स्लाइड है वो बहुत काम का स्लाइड है। तो वापस से प्रॉपर्टी वैल्यू है, हमने Insurance ले लिया है, एक फिगर एग्जाम्पल के तौर पे लेते हैं वापस, 10 लाख का कार है और हमने 4 लाख का पॉलिसी लिया है, मतलब अंडर Insurance हुआ है, है ना। अंडर Insurance हमने क्यों किया, प्रीमियम बचाने के लिए। तो प्रॉपर्टी वैल्यू 10 लाख है, कार का एक्सीडेंट हो गया और डैमेज हो गया, डैमेज हुआ 2 लाख रुपए का, तो हम 2 लाख को क्या बोलेंगे, लॉस बोलेंगे। मान लीजिए सैल्वेज जो है वो जीरो है, तो लॉस हो गया हमारा 2 लाख का। हमने क्लेम करना है Insurance कंपनी के पास जाके, भाई पैसा दो, हम 2 लाख रुपया मांग रहे हैं Insurance कंपनी से। अब मुझे पता है आपके दिमाग में क्या चल रहा है, आप ये सोच रहे हैं कि पॉलिसी 4 लाख का लिया है हमने, 2 लाख का लॉस हुआ तो पूरा 2 लाख का क्लेम मिलना चाहिए, पर ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा मैं बताता हूं। तो पॉलिसी वैल्यू कितना है, 4 लाख है ना, तो अब Insurance कंपनी बोलेगी देखिए भाई ये जो है आपने अंडर Insurance लिया है, मतलब आप थोड़ा सा रिस्क अपने पास रख रहे हैं। आपने क्या पूरा Insurance लिया, आपको पता था कार का वैल्यू 10 लाख है, पर आपने पॉलिसी 4 लाख का ही लिया है, मतलब आपने पूरा फुल Insurance नहीं लिया है। तो अभी जब क्लेम आया है तो हम पूरा लॉस आपको पे नहीं करेंगे। तो बच्चों ध्यान से सुनिएगा प्लीज, लॉस अगर चार लाख, सॉरी, लॉस अगर दो लाख है, पॉलिसी चार लाख का है, तो ये नहीं सोचना है कि दो लाख चार लाख से कम है तो पूरा दो लाख हमें मिल जाएगा ना। तो क्लेम कैसे मिलेगा, इसी चीज को एवरेज क्लॉज बोलते हैं। और ये एवरेज क्लॉज कब एप्लीकेबल होता है, जब अंडर Insurance किया जाए। तो क्लेम का फॉर्मूला भी हम आपको समझाते हैं। और क्लेम का फॉर्मूला देखो, क्रॉस मल्टीप्लाई हो गया, और क्रॉस मल्टीप्लाई का मतलब loss into policy value upon property value. तो हमारे एग्जाम्पल में लॉस कितना था, दो लाख था, तो दो लाख इंटू फोर लाख अपॉन टेन लाख, मतलब हमें सिर्फ अस्सी हजार का क्लेम ही पास होगा। ठीक है, तो ये क्लेम पूरा दो लाख नहीं मिलेगा, एवरेज क्लॉज एप्लीकेबल होगा क्योंकि ये अंडर Insurance है। एक और बार बता दें, claim is equal to loss into policy value upon property value. ठीक है, तो ये हमारा वीडियो था basic concept of insurance. General insurance के कॉन्सेप्ट हमने इसमें आपको समझाए। इसके आगे के वीडियोस में आपको इलस्ट्रेशन के सॉल्यूशंस मिलेंगे, सारे इलस्ट्रेशन के सॉल्यूशंस होंगे। किसी किसी वीडियो में तीन इलस्ट्रेशंस एक साथ सॉल्व करेंगे, किसी में चार, depending on the types of illustration. तो सारे इलस्ट्रेशन के वीडियोस आप जरूर देखिएगा, ऐसे ही एकदम इजी एक्सप्लेनेशन के साथ आपको समझ में आ जाएगा। अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करिएगा। ये वीडियो आपको पसंद आया तो क्या करना है, आपको लाइक करना है और कुछ कमेंट भी करना है। अगर कहीं पे कुछ हम गलत जा रहे हैं, कहीं पे कुछ आपका सजेशन है कि सर इस पे भी वीडियो बनाइए, सर ये बात अभी भी समझ में नहीं आई, तो कमेंट आप जरूर करिएगा। ठीक है, एंड नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करिएगा। Thank you so much for listening to me. Take care, bye bye.